Hello everyone, today we will draw a fixture of 7 teams by tabular method. Tabular method को ladder method भी बोला जाता है. So let's start, number of team is equal to 7, number of boxes is formula is n plus 2 is 7, n क्या है 7, 7 plus 2 is 9. Previous event case ते थोड़ा formula change है, next is number of round, number of round का formula है आपका n, n क्या है 7, means कि number of round है आपका 7, इसके बाद हम लोग boxes draw करेंगे. Okay, boxes draw करने के बाद जैसे इसमें 9 box था, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 boxes मैंने इदे से draw किया है, इदे से भी 9 है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, इसके बाद हम लोग इसको diagonally cut कर देंगे, ऐसे करके. Okay, मैंने ऐसे line draw कर लिया है, line draw करने के बाद आप यहाँ team का नाम लिखेंगे, A, B, C, D, E, F, G, क्योंकि हमारे पाद साथ team है, तो साथ team हों का नाम लिखेंगे, उसके last जो खाली है, इसमें हम by लिखतेंगे, same इदर भी हम लोग वैसे ही repeat करेंगे, E, F, G, and last one is by, by डालने क आप लोग के पास number of round है, 7, इसके बाद हम लोग समाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, यहाँ पर 2 के बाद आएगा, 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 5, यहाँ 5, 6, 7, 6, 7, 7, और यहाँ पर दिखेंगे, अब कोई भी number नहीं है, तो 7 के बाद आएगा, 1, 2, फिर से हम लोग नमबर लेना start कर दिखेंगे, 1, 2, 3, 4, यहाँ पर हम लोग पहले जिसे हम लोग ने even case में किया था, सेम वैसे ही सारे numbers हम लोग लिख लेंगे, round, इसमें हम लोग odd numbers को पहले circle करेंगे, 2, 4, 6, 7 के बाद हम लोग पहले, जो even numbers है, even number को हम लोग लिखेंगे, 2, 4, 6, numbers है, like 1, 3, तो हम लोग यहाँ 1 लिखेंगे, फिर 3 लिखेंगे, 1, 3 के बाद है, 5, तो यहाँ पर हम लोग 5 लिखेंगे, नमबर को ऐसे place करने के बाद, हम लोग rounds बनाना start करेंगे, first round, first round में क्या है, यहाँ पर एप एक चीज नोटिस कीजिए, कि हर किसी को by मिला है, तो first round में पहला क्या है, A और B, तो हम पहले लिखेंगे, A versus B, फिर और 1 का है, यहाँ पर है, C versus G, then आपका है, यहाँ पर E versus, यहाँ पहले, D versus F, then उसके बाद E को मिला है, by, तो हम लोग last में लिखेंगे, E को by, next है आपका second round, second round में हो गया, A, C, A versus C, then two कहा है, आपका यहाँ पर है, means की B को यहाँ पर by मिला है, तो हम लोग यहाँ लास्ट में लिखेंगे, B को by मिला है, यहाँ पर, then two कहा है, आप ढूंड़िए, यहाँ पर है, D versus G, next two है आपका यहाँ पर E versus F, E versus F, यहोग है आपका second round, now third round, third round में आप three ढूंड़िए कहा है, A versus D, then है आपका यहाँ, B versus C, B versus C, उसके अलावा three है, आपका यहाँ पर E versus G, E versus G, और यहाँ पर है, F में मिला है, इसको by, F को मिला है, यहाँ पर by, now fourth round, fourth round में आपको four देखना है, कहा है, A और E, A versus E, then आपका यहाँ पर B versus D, B versus D, then है आपका यहाँ पर C को मिला है by, तब यहाँ पर C को by लिख दीजेगा, then आपका है four number, four यहाँ हो गया, four है आपका यहाँ पर, B versus G, B versus G, सारा four कट गया है, now fifth round, fifth round में five देखिए, यहाँ पर है A versus F, A versus F, then है आपका यहाँ B versus E, B versus E, then C, D, C versus D, then आपका five है, यहाँ पर, G को मिला by, fifth round हो गया, now sixth round, six round में six देखिए, यहाँ पर है A versus G, A versus G, then यहाँ पर B versus F, B versus F, इसके बाद कहाँ है आपका six यहाँ पर, C or E, C versus E, और six है आपका यहाँ पर, D को मिला by, now last round, seventh round, seventh round में डूना है, seven का है, पहले A को मिला by, तो हम लोग यहाँ नीचे लिख लेंगे, A को मिल गया by, कट किया हमने, now B और G, B versus G, then है आपका C versus F, C versus F, next seven का है, यहाँ पर है, D versus E, D versus E, अब देखिए यहाँ पर सारे numbers आपके कट गए, means कि आपका, जो rounds है, वो complete है, सारे को by मिला है, यहाँ पर देखिए, A, B, C, D, E, F, G, G, T में थी, A, B, C, D, E, F, G, अब सब को यहाँ पर एक एक बार बाई मिल चुका है, इक means कि आपका फिक्शर बिलकुल सही है, थैंक यू